दोस्तों, जो पर्सनल कंप्यूटर होता है, laptop होता है, क्या यहाँ पे सच में खत्म हो रहे हैं क्या? वेल, बात करें gartner की एक रिपोर्ट की तो उन्होंने बोला था कि लगभग 29% का एक सीरियस ड्रॉप देखने को मिला है पिछले क्वार्टर में, जो कि आया था 2022 के अंदर। और इस टाइप का ड्रॉप देखा जाए तो मिड 1990 से सबसे ज्यादा। और वहीं अगर मैं यहाँ पे दूसरे डेटा के बारे में बात करूं तो यहाँ पर देखा जाए तो पिछले कुछ समय पहले तो इंक्रीज देखने को मिला था, लेकिन Canalys की रिपोर्ट के हिसाब से बात करें तो जो लोएस्ट ड्रॉप होता है ना पिछले 10 सालों का, वो आपको पिछले साल देखने को मिला है। और जो लोग है वो काफी कम इंटरेस्टेड है एक नया पर्सनल कंप्यूटर या फिर एक नया laptop लेने के लिए। अगर मैं यहाँ पे बात करूं तो यहाँ पे पूरे 2022 में 285.1 मिलियन यहाँ पे शिप हुई थी यूनिट। इसके साथ ही बात यहाँ पर की जाए तो जो लोग हैं वो आज के समय पर्सनल कंप्यूटर थोड़े से कम बना रहे हैं। वही बात करें लेटेस्ट नोटबुक और लैपटॉप्स की सेल्स की, वो भी यहाँ पे काफी ज्यादा डिक्रीज हुई है पिछले कुछ टाइम में। और इसका शिकार दुनिया की हर एक कंपनी, चाहे हम बात करें Lenovo की, HP की, Dell की, ये सारी बड़ी बड़ी जो PC मेकर्स होते हैं इनकी जो सेल्स होते हैं कहीं ना कहीं ड्रॉप आपको देखने को मिला है। और रिसेंटली कुछ ऐसी हेडलाइंस देखने को मिली थी कि जो पैंडेमिक के बाद जो PC Sales के अंदर एक बूम आया था वो अब यहाँ पे खत्म हो चुका है। और देखा तो अब आज के समय में लोग इतने ज्यादा PC नहीं बना रहे, तो क्या PC यहाँ पे पूरी तरीके से यहाँ पे खत्म हो जाएगा? वेल, कहानी में काफी ज्यादा चेंजेस। देखो बात करें तो अगर मैं पिछले 20-30 सालों का डेटा यहाँ पर देखूं तो यहाँ पे लगभग काफी लंबे समय से PC Industry के अंदर एवोल्यूशन हो रहा था। यानी कि अगर आप देखेंगे तो आज से 10 साल पहले क्या होता था कि कुछ समय के बाद PC के अंदर ऐसी नई नई चीजें आती थी जिससे उनके अंदर इंप्रूवमेंट आता था, नए फीचर्स आते थे और लोग अपने PC को ज्यादा से ज्यादा अपग्रेड किया करते थे। लेकिन 2010 से लेकर 2020 का एक ऐसा जमाना आया था जहां पे PC के अंदर नए processor, नए ग्राफिक कार्ड्स तो आ रहे हैं, लेकिन टेक्नोलॉजी के अंदर वो उतना बड़ा इनोवेशन, उतना बड़ा लीप यहां पर आपको देखने को नहीं मिल रहा। ये एक सबसे बड़ी चीज थी और इसी कारण से जो लोगों का जो अपग्रेड साइकिल होता है वो काफी कम हो गया। इसके साथ एक अगली चीज है कि काफी सारे लोग जो PC बना चुके हैं वो ऑलरेडी हैं और उसके बाद वो नए PC पे अपग्रेड या फिर ट्रांसफर नहीं हो पा रहे हैं। और इसके बीच में आता है हमारा पेंडेमिक का रीजन, क्योंकि पेंडेमिक ऐसा टाइम था जहां पे अगर आप देखेंगे तो PC Sales की जो ग्रोथ थी वो यहाँ पे बहुत जबरदस्त हुई थी और उसके पीछे का रीजन था काफी सारे लोग पहली बार PC को बिल्ड कर रहे थे, काफी सारे लोग अपग्रेड कर रहे थे और जब मार्केट में डिमांड एकदम से PC की इतनी ज्यादा हो गई और उसके कंपैरिजन में जो कंपोनेंट्स है उनकी कमी पड़ गई, तो आपको पता होगा कि पिछले कुछ सालों में जो प्राइसेस थे वो किस तेजी से यहाँ पे इंक्रीज हो गए थे। इवन जो क्रिप्टो माइनिंग होती है वो भी इंक्रीज होने से भी ग्राफिक कार्ड के जो प्राइसेस थे वो काफी ज्यादा तेजी से इंक्रीज हुए थे। और देखा जाए तो इस कारण से PC बना पाना थोड़ा सा महंगा सौदा बन गया था। लेकिन फिर भी देखा तो काफी सारे लोगों ने पिछले कुछ सालों में PC को बिल्ड किया। इसके साथ ही बात करें 2021 और 2022 में काफी सारे लोग ऐसे थे जो Windows 11 पे आना चाहते थे और Windows 11 आने के लिए भी काफी सारे लोगों ने PC अपग्रेड करे, लैपटॉप्स अपग्रेड करे और काफी सारे बिके। लेकिन क्या आपको मालूम है कि PC का जो पर्सनल कंप्यूटर वाला मार्केट रहता है ना वो एक्चुअली में इतना ज्यादा बड़ा है नहीं, क्योंकि जो मेजोरिटी जो सेल्स जो बड़ी बड़ी कंपनीज करती है ना ये करती है इंस्टीट्यूट्स को, कॉर्पोरेट्स को, यूनिवर्सिटीज को, यानी कि एजुकेशनल पर्पस के लिए कंप्यूटर्स बल्क में सप्लाई होते हैं तो वहां पर वो बेचे जाते हैं। ऐसी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स या कॉर्पोरेट या कोई भी कंपनी कुछ साल के बाद अपनी मशीन्स को रिफ्रेश करती है, अपग्रेड करती है, तो वहां पे कंपनीज की सेल्स यहां पर होती रहती है। लेकिन बात करें जो नॉर्मल PC वाला मार्केट है, जो एंथुसियास्ट होता है, जो घर में बैठ के पर्सनल कंप्यूटर को बिल्ड करता है ताकि उसकी पावर का अच्छे तरीके से यूज करे, वो मार्केट यहाँ पे कम। देखा जाए तो कई सारे लोग यहाँ पे PC को ऑलरेडी बिल्ड कर चुके हैं और देखा जाए तो ऐसा नहीं होता कि हर इंसान के पास घर में एक से ज्यादा मल्टीपल ऐसे कंप्यूटर्स होते हैं। एक आध ऐसा PC होता है जो कि बहुत ही हाई एंड होता है और उसका वो अच्छे तरीके से यूज करता है। और देखा जाए तो इसके बाद जितने लोग PC बना सकते थे वो लोग बना चुके हैं और उसके बाद अब उतने ज्यादा लोग यहाँ पर इंटरेस्टेड यहाँ पर अब नहीं है। तो ये काफी बड़ा एक रीजन था यहाँ पे, यानी कि कंज्यूमर लेवल और एजुकेशन लेवल पे जो PC की सेल्स है वो यहाँ पे स्लो डाउन हुई है। और इसके साथ ही बात की जाए तो PC का जो शिपमेंट था वो धीरे धीरे यहाँ पर अब गिरने भी लगा। इसके साथ ही पिछले कुछ समय में जो शॉर्टेज वगैरह हुई थी ना, उससे भी कहीं ना कहीं जो एवरेज सेलिंग प्राइस था वो भी कहीं ना कहीं काफी ज्यादा इंक्रीज हुआ था, जिससे कई सारे लोग यहाँ पे कर रहे थे। और इतने सारे चीजों के कारण मार्केट के अंदर एक काफी बड़ा डाउनफॉल यहाँ पर देखने को मिला था। इसके साथ ही इन्फ्लेशन रेट और कई सारी चीजों ने यहाँ पर इंपैक्ट किया। और वहीं आप देखेंगे तो जीपीयू की सेल्स वगैरह में भी एक डाउन हुआ है। लेकिन एक पॉजिटिव चीज भी यहाँ पर हुई है कि आज के कुछ समय में यहाँ पे जो जीपीयू और काफी सारे PC कंपोनेंट के प्राइसेस है ना, अब धीरे धीरे अपने नॉर्मल कंडीशन के अंदर आ रहे हैं। क्योंकि बात की जाए तो कई सारे मेकर्स ने ओवर एस्टिमेट कर दिया था इन सब चीजों का, और उसके बाद जब सप्लाई अब यहाँ पर नॉर्मल हो गई है तो धीरे धीरे जो कंपोनेंट्स है वो कंपनीज के पास बहुत ज्यादा पड़े, इसलिए अब थोड़ी सी कम कीमत में वो बिक रहे हैं। अब देखा है तो ये काफी अच्छा मौका हो सकता है उन लोगों के लिए जो PC बनाना चाहते थे और उनको एक मार्केट में एक अच्छा ऑप्शन देखने को मिलेगा। लेकिन एक बात यहाँ पर जाननी पड़ी कि पिछले कुछ सालों में जो PC के ऊपर जो डिपेंडेंसी है लोगों की वो काफी तेजी से यहाँ पे कम हुई है, क्योंकि एक जमाने में PC का यूज हर एक काम के लिए किया जा सकता, इंटरनेट के लिए, ईमेल के लिए, आपको यूट्यूब देखना है, आपको कुछ भी काम करना है। दस साल पहले mobile फोन्स नहीं थे और वहां पर देखा तो PC का काफी अच्छे तरीके से यूज होता था। लेकिन पिछले दस साल में जब से mobile फोन का रिवोल्यूशन आया तो घर में आपको चार से पांच फोन देखने को मिल जाएंगे, लेकिन हो सकता है एक laptop, एक कंप्यूटर, ये सब चीजें देखने को मिले। और PC की डिपेंडेंसी यहाँ पर लोग कम हो गई, क्योंकि जितने भी कैजुअल टास्क होते हैं वो लोग अपने mobile फोन पे आसानी से कर सकते हैं। लेकिन वही बात करें प्रोफेशनल टास्क के लिए, आज भी PC नंबर वन है और उसके अंदर अगर आप किसी को प्रोफेशनल लेवल की gaming करनी, कोई भी हाई एंड काम करना है, उसके लिए वो उसका यहाँ पे यूज करता है। लेकिन सवाल एक बात आती है, हर कोई यहाँ पे प्रोफेशनल gaming नहीं करता, हर किसी को इतनी ज्यादा पावर की रिक्वायरमेंट होती नहीं है। और इसीलिए देखा तो laptop वाला मार्केट यहाँ पे काफी तेज से इवॉल्व हुआ था, क्योंकि laptop के अंदर बेसिक काम और मिड प्रोफेशनल लेवल के सारे काम यहाँ पे किए जा सकते थे। सिर्फ हाई एंड काम के लिए जहां पे एक्चुअल में पावर की जरूरत है वहां पे पर्सनल कंप्यूटर का यहाँ पे यूज किया जाता है। लेकिन बात किया तो एक्चुअली में मेन प्रॉब्लम पता है यहाँ पर क्या है, वो है यहाँ पे कि PC जिस स्पीड से यहाँ पे ग्रो कर रहा था ना आज से पंद्रह बीस साल पहले, वो ग्रोथ यहाँ पे इसकी स्लो डाउन हो गई। इवन अगर मैं परफॉर्मेंस वाइज बात करूं, नई टेक्नोलॉजी के वाइज बात करूं, वो टेक्नोलॉजीज अब उतनी तेजी से यहाँ पे डेवलप नहीं हो रही। एक छोटा सा एग्जांपल ले रहा हूँ, 2001 से लेकर 2010 तक अगर आप टाइम लेंगे तो उस पीरियड में आपको PC के अंदर ज्यादा इवोल्यूशन, ज्यादा इनोवेशन देखने को मिलेगा एज कंपेयर टू 2011 से लेकर 2020। कुछ ग्राफिक कार्ड्स आ गए, नए कोर के processor आ गए, नए डिजाइन आ गए, लेकिन मोर और लेस चीजें यहाँ पे सिमिलर रही। और अभी देखा है तो इंडस्ट्री के ऐसे पॉइंट पे यहाँ पे पहुंच चुकी है जिसके अंदर उसे एक मेजर टर्निंग पॉइंट चाहिए, जो हम कम से कम 30 साल 40 साल में एक बार देखते हैं, और वो टर्निंग पॉइंट शायद आने वाले समय में देखने को मिल सकता है। और इससे बारी आती है आखिर फ्यूचर क्या हो सकता है PC Industry का। देखो बात करी जाए तो आने वाले दो से तीन साल के अंदर एक बहुत बड़ा मेजर शिफ्ट ऑब्जर्व करेंगे PC Industry के अंदर, और वो होगा A R के डिजाइन पे, क्योंकि देखा तो उसका जो प्रूफ ऑफ कंसेप्ट है ना, Apple ने बहुत अच्छे तरीके से शोकेस किया था 2020 में अपने M1 चिप के साथ। देखो M1 चिप आई, काफी अच्छे तरीके से चली, लेकिन बात है कि 2023 के हिसाब से भी M1 चिप बहुत ज्यादा रेलेवेंट है, क्योंकि उसके अंदर पावर भी अच्छी है, एफिशिएंसी भी है, हीटिंग नहीं करती, बैटरी लाइफ अच्छी देती है। जो चीज़ें लोगों को एक अच्छे laptop से चाहिए वो M1 चिप वाले laptop उसकी प्रोवाइड कर रहे हैं, और इसलिए आज के समय में भी मैकबुक एयर M1 एक काफ़ी अच्छी चॉइस हो जाता है। और डेफिनेटली कुछ साल के बाद हम इस बारे में बात करेंगे कि कैसे M1 चिप ने पूरी PC Industry को रिवोल्यूशनाइज कर दिया, क्योंकि M1 चिप आने के बाद हर एक कंपनी यहाँ पे काम करने लगी है। यहाँ पे intel अपना एक हाइब्रिड आर्किटेक्चर ले जैसे mobile फोन्स में होता है, और कहीं ना कहीं सारी कंपनीज भी मूव ऑन कर रही है कैसे अपने processor के अंदर भी ARM के डिजाइन को लाया जा सके। यहाँ पे मतलब intel और AMD नहीं, यहाँ पे क्वालकॉम भी यहाँ पे काम कर रही है, ये काफी बड़ी बात है। और सिर्फ एक बात बता सकता हूँ, आने वाले कुछ साल में इनोवेशन सिर्फ हार्डवेयर में नहीं होगा, सॉफ्टवेयर में होगा, विंडोज के ओएस में होगा, जो एप्लीकेशंस आप यूज करते हैं वहां पर होगा। और धीरे धीरे आने वाले 6-7 साल के अंदर, यानी कि एक अंदाजा लगा सकते हैं आप कि 2030 तक पूरे ट्रांजिशन पीरियड यहां पर चलेगा, जहां पे दो टाइप के processor एग्जिस्ट करेंगे, एक नॉर्मल आपके x eighty six architecture ट्रेडिशनल वाले और एक आपके मॉडर्न जो processors आ जाएंगे जो यहाँ पे धीरे धीरे इसको रिप्लेस करेंगे। ये एक ऐसा टाइम होता है इंडस्ट्री के अंदर जो काफी बड़ा शिफ्ट यहाँ पे लेकर आता है, क्योंकि देखा तो एक रेगुलर processor के अंदर जो इनोवेशन था वो यहाँ पे बाकी सारी कंपनीज कर चुकी है। अब इसके बाद एक नई चीज के ऊपर जाने की जरूरत है जो आपको हमें देखने को मिलेगी। और काफी सारे रूमर्स हम लोग सुनते रहते हैं कि यहाँ पे intel इसके ऊपर काम कर रहा है, सुनने में आया कि Windows 12 देखा तो इसी को ध्यान में रख के बनाया जा रहा है, जो आने वाले 1-2 सालों के अंदर इसके साथ यहाँ पे लॉन्च होगा। इसके साथ ही ग्राफिक कार्ड के अंदर की टेक्नोलॉजी के अंदर भी काम हो रहा है। तो डेफिनेटली बात की जाए तो जो PC Industry एकदम से स्लो डाउन हो गई, एकदम से बिल्कुल खत्म सी हो रही है ना, इसके अंदर एक रिवाइव आपको देखने को मिलेगा आने वाले कुछ साल में। देखो ये देखा तो मेरा एक अंदाजा कहता है, क्योंकि अभी हम क्या कर सकते हैं, अपनी नॉलेज के हिसाब से पास्ट को एनालाइज कर सकते हैं, उसका एक्सपीरियंस कर सकते हैं, पास्ट की टेक्नोलॉजीज को देख सकते हैं और ये एक अंदाजा लगा सकते हैं कि फ्यूचर यहाँ पे कैसा होगा। लेकिन देखने वाली बात है कि फ्यूचर में आपको क्या चीजें देखने को मिलती है। और मेरा आपसे एक सजेशन रहेगा कि इस वीडियो को बुकमार्क वगैरह करके रख लेना और आने वाले 3-4 साल के बाद देखना और ये बताना कि इसमें से जो मैं बता रहा हूँ वो एग्जैक्टली कितना उसमें से सच हुआ है, क्योंकि लग तो रहा है कि हम इसी डायरेक्शन में यहाँ पे मूव कर रहे हैं। लेकिन अभी देखा तो PC Industry जिस तरीके से नीचे गई ना, अब लगता है कि उसके बाउंस बैक का यहाँ पे टाइम आने वाला है। बाय द वे आप लोग क्या लगता है कि एग्जैक्टली PC Industry के साथ यहाँ पर क्या होगा, ये बात आप मुझे नीचे कमेंट में बता सकते हैं। वीडियो अगर आप लोग को पसंद है तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। थैंक यू आपको वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे नेक्स्ट वन में। Good bye.